हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Sai Techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आप लोगों के काफी सारे कमेंट आए हैं कि हमारे घर में टीवी है, LED TV है, उसके साथ में अगर हम सीपीयू बिल्ड कर लेते हैं तो क्या वो टीवी हम मोनिटर की तरह यूज कर सकते हैं क्या? इस टाइप के काफी दिनों से काफी लोगों का कमेंट रहा है, सो उसी के जवाब में वीडियो बना रहा हूं। तो हम समझेंगे इस वीडियो के अंदर कि अगर टेलीविजन को आप एज ए मोनिटर यूज करते हैं तो आपको क्या प्रॉब्लम आने वाली है, या फिर यूज कर सकते हैं, या फिर अगर यूज करते भी तो क्या प्रॉब्लम होती है या फिर नहीं होती है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग कंटेंट है, आप इसको जरूर समझें, पूरी वीडियो देखें और वीडियो को प्लीज लाइक कर दें क्योंकि वीडियो बहुत ही आपके काम की होने वाली है। तो दोस्तों आइए हम समझते हैं कि अगर टेलीविजन को आप एज ए मोनिटर यूज करते हैं तो क्या प्रॉब्लम आएगी। तो थोड़ा सा अगर हम पहले की बात करें, जो सीआरटी के साथ मोनिटर या फिर टेलीविजन हुआ करता था तो उसके अंदर लुक वाइज यानी उसका जो बनावट और टेक्नोलॉजी और उसकी कनेक्टिविटी सब में बहुत ज्यादा का डिफरेंसेस होता था, तो बिल्कुल भी यूज नहीं किए जाते थे। लेकिन आज की डेट में अगर हम देखें LED TV और मोनिटर की जो बनावट है, जो फिजिकल उसका कंसेप्ट है, लगभग लगभग सेम नजर आएगा आपको, क्योंकि टेलीविजन को भी आप वॉल पे भी रख सकते हैं और अपने डेस्कटॉप पर भी रख सकते हैं। उसी प्रकार एक मॉनिटर को भी आप वॉल पे भी आप माउंट कर सकते हैं और अपने डेस्कटॉप पर भी आप रख सकते हैं, अपने टेबल पर भी रख सकते हैं। तो ये कंसेप्ट बिल्कुल सेम होता है। कनेक्टिविटी भी लगभग लगभग सेम होने लग गई है, क्योंकि काफी सारे टेलीविजन में वीजीए पोर्ट भी आपको मिलता है और एचडीएमआई मिलता है, और आपके लैपटॉप या फिर जो है पीसी के अंदर यानी सीपीयू के अंदर भी आपको वीजीए और एचडीएमआई मिल रहा है। आज के डेट में एचडीएमआई तो मिल ही रहा है, चाहे आप लैपटॉप ले रहे हो या फिर आप डेस्कटॉप बिल्ड कर रहे हो, सब में एचडीएमआई मिल जाएगा। तो एचडीएमआई मॉनिटर के अंदर भी होता है, टीवी के अंदर भी होता है। टीवी में लगाएंगे तो भी चलेगा, मॉनिटर के अंदर लगाएंगे तो भी चलेगा। और डिफरेंसेस है कहां पर? तो एक्चुअली जो मॉनिटर होता है ये ध्यान में रख करके बनाया जाता है कि उससे हमेशा हमें एक टॉक करना है, यानी उसको हमें कुछ इनपुट देना है और उससे आउटपुट की उम्मीद हमें रखना होता है। हम उससे बिल्कुल कनेक्ट रह करके काम कर रहे होते हैं। लेकिन टेलीविजन एक सिर्फ इंटरटेनमेंट के लिए है, हमने लगा दिया, कोई मूवीज या फिर सीरियल देख रहे होते हैं, उसके अलावा हमें कोई भी उसके अंदर इनपुट नहीं देना होता है। इस तरीके से दोनों का काम होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, टेलीविजन के अंदर कॉन्ट्रास्ट और कलर दोनों ही बहुत ही हाई लेवल के होते हैं। बहुत ही हाई कंट्रास्ट होता है उसके अंदर, कलर सेचुरेशन का बहुत ही ऐसा उसके अंदर ट्यूनिंग होता है, ऐसा बनावटी कलर्स होते हैं उसके अंदर, और इतना हाई कंट्रास्ट होता है कि जो मूवीज वगैरह देख रहे होते हैं वो आपको अच्छी लगती है।
और उसी चीज को, उसी मूवी को अगर मान लीजिए आप टेलीविजन में देख रहे हैं और इमीडिएट अगर आप उसका लीड निकाल करके एचडीएमआई जो है लीड निकाल करके आप मोनिटर में लगा दें तो वहीं पर कलर और कंट्रास्ट का बहुत ज्यादा फर्क नजर आएगा और वहां पर आपको अच्छा नहीं लगेगा। रीजन उसका यह है कि जो टेलीविजन में है वो आपको अच्छा लगे इस हिसाब से उसको ट्यून किया हुआ है और मोनिटर में जो एक्चुअल उसका कलर है वो आपको दिखाया जाता है, जो रियल कलर है वो आपको दिखाया जाता है। टेलीविजन को अगर आप पास में रख करके देखते हैं तो उसके पिक्सल्स दिखाई देने लगेंगे, यानी कि क्वालिटी आपको बेहतर नजर नहीं आएगी। आपके आंखों के लिए चूंकि हाई कंट्रास्ट है तो आपके आंखों के लिए प्रॉब्लम होगा। वहीं पर मॉनिटर में आपको बिल्कुल सॉफ्ट दिखेगा और उसके पिक्सल्स नजर नहीं आएंगे और बहुत ही क्रिस्टल एंड क्लियर दिखाई देगा। ये बहुत बड़ा डिफरेंसेस होता है टेलीविजन और मॉनिटर के अंदर। उसके अलावा जो सबसे बड़ा डिफरेंसेस होता है वो होता है रिस्पॉन्स टाइम का। रिस्पॉन्स टाइम यानी जैसा कि मैंने पहले ही बताया, आपको मॉनिटर के साथ बैठ करके डायरेक्ट इनपुट देना होता है और आउटपुट की उम्मीद रखते हैं। यानी कीबोर्ड से आपने कोई भी कीज प्रेस किया उसका आउटपुट तुरंत हमें स्क्रीन पर चाहिए होता है। उसके लिए मॉनिटर का जो रिस्पॉन्स टाइम होता है वो बहुत ही कम होता है, यानी कि 1 millisecond, 2 millisecond, 3 millisecond, 4 millisecond, 5 millisecond इतना ही होता है। यानी कि जैसे ही आपने कीबोर्ड से कोई भी बटन प्रेस किया वो आपकी आंखें पकड़ नहीं पाती और इमीडिएट वो जो है मॉनिटर पर दिखा रहा होता है। लेकिन वहीं पर रिस्पॉन्स टाइम जो है टेलीविजन का थोड़ा सा हाई होता है। वहां पर अगर आप टाइपिंग का काम करते हैं तो खटखट खटखट बहुत स्पीड टाइप कर रहे हैं तो मॉनिटर पर इमीडिएट आपको दिखाई देता हुआ जाएगा, लेकिन वहीं पर टेलीविजन पर थोड़ा सा देर में आएगा। उसके बाद जो है रिफ्रेश रेट जो होता है वो मॉनिटर का बहुत ही हाई होता है, यानी कि कोई भी गेम वगैरह खेल रहे हैं, फटाफट इधर उधर इधर उधर cut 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 कोई गोली वगैरह चल रही है तो सारी चीजें यानी कि फटाफट रिफ्रेश हो रहा होता है। ये 75 मेगाहर्ट्ज से लेकर के ऊपर के बड़े हाई लेवल तक के रिफ्रेश रेट आपको मॉनिटर के अंदर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन वहीं पर टेलीविजन के अंदर उतना हाई रिफ्रेश रेट आपको नहीं मिलेगा। यानी गेम्स खेलते हैं, बहुत सारी गोलियां चल रही हैं तो कई बार जो है उसके अंदर यहां है इमेज तो तुरंत जो है कट करके यहां नजर आएगी, वहां नजर आएगी, इस तरीके से होता हुआ नजर आएगा आपको। तो ये सारी प्रॉब्लम रिफ्रेश रेट की प्रॉब्लम आएगी। यानी कि कहने का मतलब टेक्निकली सबसे जो बड़ा डिफरेंसेस होता है वो यही होता है कि वो रिस्पॉन्स टाइम, रिफ्रेश रेट और कॉन्ट्रास्ट का, ये सबसे बड़ा डिफरेंसेस होता है, और जिसकी वजह से ही टेलीविजन आपके मॉनिटर की तरह यूज करने के लिए कैपेबल बिल्कुल भी नहीं है।
क्योंकि कलर की अगर हम बात करें, फोटोशॉप जैसे ग्राफिक डिजाइनिंग वगैरह करते हैं, कोरल ड्रा वगैरह चला रहे हैं, अगर टेलीविजन पे आप काम कर रहे हैं, टेलीविजन पे देखेंगे तो वहां पे बहुत ही खूबसूरत लगेगा, इमेज भी बहुत ही खूबसूरत नजर आएगी, लेकिन प्रिंट आउट करेंगे तो वो कुछ और ही प्रिंट आउट होकर के निकलेगा। रीजन उसका वो रहा क्योंकि वहां पर आपको रियल कलर नहीं दिख रहा है। वही मोनिटर में क्या होता है कि वो ट्यूनिंग करके ऐसा दिखाता है कि जैसा आपको दिखेगा वैसा ही प्रिंट आउट होकर के निकलेगा। तो ये सारे डिफरेंसेस होते हैं। तो कुल मिला जुला करके सिर्फ आपको इतना ही अगर इंटरटेनमेंट के लिए आपको जो है टेलीविजन कंप्यूटर से जोड़ना है, कोई मूवीज वगैरह देखना है, इस टाइप का कुछ करना है, यानी कि मीडिया प्लेयर से जुड़ना है, तो उसके लिए टीवी मोनिटर बन सकता है, लेकिन बाकी काम के लिए आपका टेलीविजन मोनिटर नहीं बन सकता। यही थे डिफरेंसेस। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो से वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आप पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।